हेलो फ्रेंड्स वेलकम टी योगिक एंड मॉडर्ण साइंस आज मैं गीता का एक श्लोग ले जा रहा हूं और गीता में बहुत सर ऐसे श्लोग हैं जो अपने आप में बहुत गूड़ और बहुत गहरे हैं और बहुत सर श्लोग ऐसे हैं जिसमें एक स्रिष्टी का पुरा र सर्थ मैं बताता हूं और फिर हम उसको अलग-अलग एंगल से समझने के कोश्च करें हैं एक स्लोग ऐसा है जिसमें भावांसरे कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि है अर्जुन मैं जो यह तुमें ग्यान दे रहा हूं यह ग्यान मैंने स्रिष्टी के आदी में सुर्य को द दिया और उन रिश्व मुनियों ने और भी आगे रिश्व मुनियों को दिया और इस तरीके से यह ग्यान अब लुग प्राय हो गया है और यह ग्यान मैं पुना तुमें दे रहा हूं अब इसमें प्रश्ण यह है पहला यह है कि भगवान कि सूर के बात कर रहे हैं जो सू अब है चमक रहा है उस सूरय के बाद कर रहे हैं कि या की सूर मात्मा भगवान और एक फीजिकल सूर्य को ज्ञान कैसे रे सकता है कि दिनाई भी जाये तो तो हम इसको अध्यात्म की दृष्टी से और भी साइन्टिफिक तरीके से भी समझने कूशी करेंगे हमारे बीच आज गौरव जी है जो कि बहुत दिनों पर आए है एक एपिसिट पर किया था कोई एक टॉपिक था एक अच्छा सा पपिक था ठीक है उस पर किया था आपने देखा भी होगा तो आज गौरव जी सर्व समझेंगे और शर्मा जी भी हमरे बीच में उन से समझेंगे और हम एक डिसकस करते हैं और किसी नतीजे पर पहुंचने कूशी करते है और मैं ये चाहता हूं कि सबको ये चीज समझ में आए कि भगवान ये कैसे कह रहे हैं और किस हिसाब से कह रहे हैं कि मैंने ये ग्यान सुरिष्टे के आदे में सूर्य को दिया और सुरु ने आगे किनिरिशी मुनिव हो दिया ठीक है तो गौरव जी आप इसके बार में क् को इस स्लोक को कैसे समझाना चाहेंगे दर्शतों को सबसे पहले हमें इस स्लोक पर ध्यान करना है कि स्री कुछन कह रहे हैं कि मैंने ज्यान जो है वो शूर्य को दिया अब होता क्या है कि लोग पुरस रूप में लेते हैं हर चीज के लिए सबसे बड़ी वहीं पर हाई कि इस तरीके से सवाल मिंटा कि कौन से सूर्य को दिया का चैनल तो सूर्य कोई पुरुष रूप में सूर्य देवता को हम लोग पूचते हैं कि हुआ पूश्च रथ जारत पर उन्यों की स्दूर्याति वे साथ गोलों के रतों पर घ्राजमान रहां चल रहां। यह कभी किलपना अलंकाई शैली में लिखे हुए सास्त्रे हैं और उसकी व्याज्षा दूसरे रूप में हुई और सूर्य कुपुरस रूप में रथ होता और कभी की कल्पना थी कि सूर्य की जो सात रस्मियां हैं, वो सात घोडों के जैसे हैं, उनकी स्पीड, घोडों की स्पीड को लेके बात हो रही थी, जो कभी ने जो मंत्र बनाया, और लेकिन जो उसके ब्याक्याकार थे उन्होंने इस तरीके से डेजाइन किया कि वाकाइद और यह वो जो साथ बोड़े हैं वो साथ रंगों का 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 यह radiation, तो यह है, actually सूर से different type की radiation इमिट होता है, जो हमारे पास तक पहुंसते हैं, अब हम आते हैं ज्ञान की बात कर, ज्ञान किस रूप में, ज्ञान है सूचना, ज्ञान को हम सूचना रूप में समझे, जब यह प्रकृति का निर्मान हुआ, जब प्रकृति का निर्मान हुआ, actually ब्रहमान का निर्मान हुआ, जब ब्रहमान का निर्मान हुआ, तो ब्रहमान से related सूचना है, वो चुकि हर पार्टिकल एक दूसरे से लिंक्ट है तो वो सारी सूचना ब्रह्मांड में निहित हैं ब्रह्मांड से एनरजी का इमीशन होता है एक चीज समझना है अभी नासा के साइंटिस्ट से इस बारे में चर्चा होई थी करीद दो साल पहले तो वहां उन्होंने भी इ अंतुष्ट दीखे उसमें सूर्ष है सूर्ष की चार ओर इस पर है उससे थर्टी नौच थर्टी सिक्स टाइप की रेडियेशन निकलता है जे वन साइटे नाइन रेडियेशन होते हैं उन्होंने माना कि एक साइट से नौ रेडियेशन और फोर डारेक्शन में अगर दे दौन थर्टी सिक्स रेडियेशन तो टोटल थर्टी सिक्स रेडियेशन, इधर नाइन रेडियेशन अर्थ पर आए उन्होंने आठ अर्थ से एक टाइप के रेडियेशन नकलते हैं जिनको हम बसू कहते हैं, आठ बसू जो कहेंगे, वो अर्थ के आठ प्रकार के जो उस सर्जित रेगे, अर्थ से निकलते हैं, अर्थ से आठ आठ, तो 9 इन्टू 8, मुल्टिप्लिकेशन होता 72, तो 72 तो यह मुल्टिप्लाई मिला, और 36 जो और अपने हैं, तो टोटल निकल आठ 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 मेह, बहुत महत्तु माना लिया, अब आते हैं कि सूर से ज्ञान कैसे मिला, सूर को ज्यान कैसे मिला, भगवान ने क्या प्रकृति निर्मान की, जिस तरीक भगवान कहलो, या कुछ भी साइंस के उसमें, वे में कुछ और भी कहता, जब यह प्रकृति का नि सारी सूचनाय ब सुप्रमें नहीत रहा है। ये रेडी आशन पॉर्म से इमिट हो रहे हैं, हुआ, रेडी आशन पहुंचे एर्त पर, और आथ की अपनी ये कुछ रेडियेशन हैं जिन को आठ बसू कहें लिए.. हमारे सास्त्रों में वसू सब्द का प्रियोंग है आठ वसू अर्थ के हैं तो यह वने वन जीरो एट टोटल पौंग है जो हम संस्कत बढ़न माला पे जाते हैं तो जो संस्कत की बढ़न माला है उसमें अक्षयर है जो एलफाबेट वो है वन जीरो एट है हमारे जो उस रिशी मुनी duration को तो इन radiations को उनोंने जब समझा उसकोuper minimize किया तो उनों किस और RH एडुमकोर अने वाले घ्यान को आधॉक और हमारे यहाँ आप वे दोब पढ़ेंगे तो एक यह सब्द आता है मंत्र द्रश्टा रिशियों के लिए मंत्र द्रश्टा आ गया यानि मंत्रों को देखने वाले अब मैं यह देखने वाली चीज पर अब बाद मैं चर्चा करूंगा अभी किवल इस पर आता हूं कि ज्यान कैसे है तो सूर से आने वाला रेडियेशन यह और चार अध्व्टी टू की मात्राएं बनती हैं वो और चार अख्षा अलग तो फिटीटू मुलिप्लाइब वाइद वो बैठे 1ग चर अलग होते हैं जिनकी मात्राएं नहीं बनती है वह इस तरीके से अभी हो एट अब हमाते हैं कि इस को बर्ण माला कैसी रेडिये कि जब हम ध्वनी को रेत के कणों पर डालते हैं, तो वो एक आगार रेत अरेंज हो जो है, तो जैसे अभी जो चल रहे हैं स्रीयंत्र वगेरा, तो एक एक्सपरिमेंट हुआ गायत्री मंत्रों के उच्छारण को हमने जब बैग्यानिकों ने रेत के कणों पर डाला, तो रे जब लुझा दिए मंत्री एक इंद्र है, जिसको यंद्र कहते हो, तो यह सारा है, तो रिष्यों ने अपनी योगशक्ति से, अपनी आद्धार्मिक सक्ति से उन्होंने अपनी इंटर्नल पावर को जळाता है, वो एक शक्ति प्राप्त की जिससे उन्होंने यह जो रैडि तो उनको मंत्र द्रस्टा ये कहा गया अफ द्रस्टा का समझते हैं द्रस्टा क्या है actually हम जो देखते हैं वो अलग radiation है visible radiation और हम जो सुनते हैं करने अंधरे अंधरे उसे उसकी decibel, उसकी capability अलग होती है, उसकी radiation अलग होती है, range, अगर हम अपने करनेंद्रियों को सुनने वाली करनेंद्रियों को इतना strong कर लें अपनी योग शक्ती से, कि हम द्रस प्रकास को भी की energy को सुन सकें, प्रकास के energy को, प्रकास के energy को, अभी भी instrument बन रहे हैं, वो क्या करते हैं, जैसे माइक में हम बोलते हैं, माइक हमारी द्वनी, एक्ट्रमेडिक बेब में convert होती है, तो decibel energy जो है, वो अलग frequency में convert होई, अलग, और और फिर ट्रांस, अगर ये चीज, इंसान अपनी ये च्छमता, अपने अंदर देखे, अंदर कर ले, तो जो हमें सुनने वाली frequency है, अगर हमने अपनी आखों को इस तरीके से manage कर लिया, कि वो decibel frequency, decibel radiation को देख सकता है, तो वो ये सेम चीज आती है, कि आक्रती निर्मान, तो ये सारा process था कि सूर से ग्यान कैसे लिया गया, सूर के से आने वाले radiation को analyze किया, रिशी मुनियोंने, और वो सारा था कि हमें सूर से ग्यान मिला, और सूर को ग्यान मिला था प्रकृति से, जो प्रमात्मा के द्वारा रचित है, आधिकाल में, तो प्रमात्माने कहा कि मै प्रकृति से रिशी मुनियों मिला ये था सूर से रिशी मुनियों को मिला, लेकि हुए कि इसको explain करने वाले जो लोग है, सूर को एक प्रोप में दे दिया, जैसे गुरु सिस्ची परंप्रा के रूप में दिया हो ग्यान का अधान पर्दान हो इस रूप में ले लेके क्योंकि वो आपने बताया कि उन्होंने सर्ष्टी के आदी में दिया जो आदी में कैसे दिया, आदी किसे कहते हो आदी है सर्ष्टी निर्मान की प्रिक्रिया के दोरान निर्माण स्रिष्ठी की निर्माण में एक और चीज़ समझना है कि जो हम बोलते हैं अनत काल के लिए वो सूचना है ब्रह्माण में ब्रह्माण में गूसती रहती है यह हमारे बोलने जो रेडिएशन निकले बुछ ग्यान है कि बागवान करें आत्म घ्रमियोग मैं वही बता रहा हूं तो सूर से जो सूचना हैं, एक्चुली इस रीशी मुनी दियान में जब जाते हैं. जैसे हम लोग बात कर रहा हैं, ठीक है? तो ये सूचना अब ये जो लैपटॉप है हमारा, ठीक है? एलक्तौनिक डिवाइस है, ठीक है? जो हम बोल रहे हैं, तो ये परिवर्तित होके इसमें सेव हो जाएगा, ठीक है? और जो उसको सुनेंगे, तो जो चीज सेव हैं, तो दोबारा करनोर्ड होगी सौंड वेव में, फिर उस सुन पाएंगे, ठीक है? तो ये तो चीज़े समझ में आ रही हैं, क्योंकि सूचना हैं तो ये जैसे संत मते हैं उसमें तो कहते हैं, जो जो है एंगे लैंगवेज में हैना सूचना को ज्यान नहीं बोलायता है, सूचना सिर्फ सूचना है, ज्यान तो हम कैसे र्लेट करेंगे जो आत्म ज्यान है वह कैसे कम्मुनिकेट बहग्वान ने किया। सूरे को और सूरे ने रिसम मुनियों कैसे कम्मुनिकेट किया आत्म ग्यान सुकना वग्यान अक means ने के हनुत nic nao बता दिया कि आत्म होती है और सुचना हो गई नहीं इसको भी अलग लेके जारें सुचना का मतलब यह जो हमने बोल दिया कि आत्मा होती है यह हो गया एक संबोधन यह सूचना वाला ग्यान नहीं जैसे सिंपिल सी वाद कि पतियां है तो पतियों से एक सारा कुछ इस वर मैं सिंप्लिफै का हाँ है माल देस्या अधा है माल लें को म स्पाजन आफ वकि एक तो सूर में वू ग्यान आगे अपने आप सेखऱते ही कि जोका बूरे प्रिकृति का हिस्सा है, हम तो केवल सब्दों के माध्धियन से उस ज्ञान को एक्स्प्लेइन कर रहे हैं, ज्ञान तो है ना ओल्रीटी, बिलको, पतियों में क्लोरिफिल है, लाइट का प्रोसेस चल रहा है, तो हमने क्या किया, हमने रिसार्च करके केवल उस प्रो प्रोसेस को तो डगलप नहीं किया, वो प्रोसेस चल रहा है, हमने तो बस अपने भासा में उसको एक्स्पेइन किया है, मैं आतम्यान के बाद कर रहा हूं, तो यही योग बगेरा नहीं हमारे आसनी तो है, हमारी पोजिशन है, तो इस पोजिशन को समझना, वो मेन है, कि वो पोजिशन में कैसे होते हैं, नॉर्मली आप बैटू, आपके अंदर वो सूर्जा का प्रसार नहीं होगा, जो एक पर्टिकलर पोजिशन में हो सकता है, तो जब आप ध्यान मुद्रा में जाएंगे, हर प्लेनेट का से निकलते हुए रेडियेशन हमारी बोडी को एफेक पड़ेगा, वो हमारी नॉर्मल पोजिशन में नहीं बढ़ सकता, उसकी जो एफिसेंसी होगी, वो अलग-अलग होगी, हम जब एक योग की मुद्रा में जाएंगे, योग का जो पोजिशन है, वो एक दिन में नहीं वनी, इस चीज को समझना होगा, योग की जो पोजिश पर कर दी गई, किसी एक दिन में बैट के बुख नहीं लिखी गई, अज़ा सर्माजी योदि इस चीज को बहुत सिंपल वर्ड में, सधारण सब्दों में योदि किसको समझना हो, न क्योंकि अभी इस एपिसोड को चात्री पर देखेंगे, पीचर्स भी देखेंगे, बह आपना अनुभा, उसके आधार पर आप कैसे बताएंगे, उसमें ये आपका जो कृष्ण भागवान ने जो कहा पूंशा, बताया कि ये मैने ग्यान, और ग्यान की जो बात कर रहे हैं वो आत्म ग्यान की बात कर रहे हैं, तो जो आत्म ग्यान की बात कर रहे हैं, तो सबसे बड़ी चीज इसमें ये है कि आत्म ज्यान एक किसे कहते हैं इसकी परिभासा को ठीक से समझो कि आत्म ज्यान उसे बोलते हैं जहां हमारे जीवन कल्पों जीवन का हमारे बहुत ज्यान होता है कि हमारे और हम किसी को देखते हैं लंबी आयू का ग्यान होता है लंबे समय का ग्यान होता है प्राकर्तिक का ग्यान होता है ब्रमहंड का ग्यान होता है बहुत सारा ग्यान होता है ये आत्म ग्यान नहीं है क्यूंकि ये हमारा कल्पों का ग्यान है ये ये काल्पनिक ग्यान है और जब हम कि इसी चीज को आत्म ज्यान का नाम देते हैं तो आत्म ज्यान का नाम हम उसको देते हैं जहां पर कल्प के ज्यान को हम अल्प में देखते हैं अल्प में देखते हैं और जो जहां बात आ रहे हैं कि हम ज्यान दे रहे हैं कि आदी में हम उन्हें सुर्य को ज्यान दे रहे हैं, सुर्य मतलब अर्थात प्रकास, अब प्रकास मिन्स एनर्जी, तो वो एक एनर्जी अगर नहीं रहेगी, एक प्रकास नहीं रहेगा, तो ना तो कोई ज्यान दे सकता है, और ना ही कोई ज्यान ले सकता है, तो इसलिए व आत्म से होती है, तो इसलिए उसे आदी कहा गया है, तो आदी में भी वही है, मद्ध में भी वही है, अंच में भी वही है, तो वो जो तीनों इस्तिती में वही का वही है, तो इसलिए उसे ज्ञान दे रहे हैं, ले रहे हैं, इसलिए उसे आदी कहा गया है, और जो सृष्ट प्रक्रति जो है वो लाइट पर है वो दिखेगी तो लाइट पर है और लाइट से सर्ची बने हुए है तो आप राइट पर लाइट से बना हुआ है बिल्फुर प्रकास नहीं है हम उस प्रकास की बात कर रहे हैं जो एक बिल्कुल सत्य वाली जो एक प्रकर्तिक जहां चोटा सा ये का अंडे की बात कर रहे हैं उसमें जब स्लो गती होती है तो लाइट नहीं होती है जब उसमें गती मान वो हो जाती है तो उसमें एक प्रकास होता है प्रकास होता है तो व छुझ एक आलो इन्द जहां हम इहां पह सकते हैं कि वह हम वहीं पहाँ कर सकते हैं जहां का अव्य जो की नहीं गन मौस्त अप्रहुत hello इसलिए वो उसको ग्यान दे रहें तो उसी में ग्यान देना ग्यान लेना ये अलग चीज है ये चीज है कि हम वह दिया जा रहा है लिया जा रहा है वो गीता का एक उपदेश है वो गीता जो है एक इतनी बड़ी गीता को एक अलप में अल्प में complete गीता का ग्यान उनको अर्जुन को दिया गया ये बात तो वहां पहले भी हमने बताई है कि वो अर्जुन दोनों सेनाएं समझ नहीं पाई आपस में कि ये आये थे और चले गए कि समय नहीं लगा क्योंकि उसको अल्प का ग्यान दिया और वो पीछे सीट पे अर अब उठाने के बाद लड़ने के लिए त्यार हो गए रत वापस आ रहता है इसलिए पीट पर बाढ़ नहीं किया वो लोगों ने तो वो उसी वक्त मारते तो ग्यान उपदेश दोनों सेनाओं के बीच में सत्संग नहीं हो सकता नहीं तो सामने से बहुत मार पड़ेगी यह ध्यान रखना चाहिए था उसमें तो इसलिए वो समझ ही नहीं पाए कि जो कल्प का ग्यान था जो इतना बड़ा गीता के उपदेश था वो यह अल्प में समझ में आ गया तो उन्होंने उस टाइम को रोग दिया या यह कहले कि उस पोजिशन में चले गए कि काल की गत यह बात हम पहले ही कह रहे हैं कि जहां पर हम हमारी जो ओ अंडे की जो एक एनर्जी है वो स्लो चलती है तो हम सकी यह अपने सामने की और लेट और राइट की देखते हैं जिसे हमें अपनी उमर का या समय का ग्यान बनता है अगर हमारे को हम मुझे ही मैं केंदित हूं गदे तो मेरे लिए कोई समय नहीं है गजहा नहीं होती है वहां समय का इंगान नहीं होता उसे चाहरे आप रोकना काहो चाहरे बंद करना काहो चाहरे को कहें यह बात में पहले कहें कि कल्प का ज्यान अल्प मेरा है, इसे मैंने संचेट में आप से का, यह चीज है. उम्मीद है कि आपको किस समझ माया होगा यह थोड़ा लिए इस तरीके से इन दोनों आदमी अपने तरीके से किया है. अदि बताया तो हिंदी में गया है, श्लोप भी हिंदी में है, इसक्रिक में है, इसमें मुझे ऐसा लगता है कि और भी चर्चा करने के जुरूत है, और साधारान सब्दों में थोड़ा चर्चा करें तो अच्छा होगा, क्योंकि जब छातर सुनेंगे इस डैलोग को, तो हो में प्रसार्त करमा में, और जितने भी अच्छे जिस लोग है कि गीता के, उसके उपर हम चर्चा करेंगे, डिबेट करेंगे, और कोशिच ये करेंगे कि इस से कुछ निकल कर आए, जो सही है, जो सब्दों में जो बोल चाल के भाच्छा है, उसमें ही लोग समझें, और त समझने लाइक हो सकती है, और गीता के ग्यान को हम इंप्लिमेंट भी कर सकते हैं, डेली लाइक में, थैंक्यू वेरी मुच,